पूरे देश में राजपूस समाज भारते जनता पाटी के साथ में है और बिहार में भी राजपूस समाज मजबूती से भारते जनता पाटी के साथ में है हम कहीं चले जाए और कोई विधाय कहीं चले जाए इससे कोई फरक नहीं पड़ता है लालो परसाजी का अब उम्र नहीं है किसी भी तरह के काम करने का जो उनको करना था नब्बे के दसक में कर लिए जंगल लाज बिहार में लाए लोग भाग भाग करके आते हैं दूसरे दल से लोग यहां भाग के आते हैं यहां से जाने कर कोई सवाली नहीं है नमस्कार आप लाइफ स्टिक्स देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ रोहित वर्मा देखे बिहार में मंत्री मंडल का विस्तार होते ही क्या बीजेपी के भीतर बड़ा कला नजर आने वाला है देखे दिस तरीके से कल देर रात खबर जो है उफान की तरह बिहार की राजनीतिक गलियारों में फैल जाती है बीजेपी के एक विधायक के आवास पर सिक्रेट मीटिंग चलती है और मीटिंग के भीतर कई खिच्रियां पकती है जिसके बाद अभी थोड़ी देर पहले बीजेपी कोटे से मंत्री बनाए गए एक MLC जो है वो मिलने के लिए पहुच जाते है राजू सिंग के आवास पर और घंटो मुलकात होती है अब ठीक सवाल यही है कि क्या बीजेपी में सब कुछ ठीक है क्या विधायक नाराज है देखे हमारे साथ बात करने के लिए नीरत सिंग बब्लू है ब्यारत सर्कार के मंत्री है क्या लगता है बीजेपी में सब कुछ ठीक चल रहा है चुकि कल देर रात मिश्रिड लाल यादव गयनेंद सिंग गयानू और कई ऐसे विदायक है जिन्होंने सिक्रेट मीटिंग की ह है राजू सिंग जी के आवाज देखिए कहीं कोई बात नहीं है हमारे भी बात सभी विदायकों से हुई है आपस में कोई बैठ रहे हैं इसका मतलब थोड़ी बिरोध होता है कुछ फंक्शन था उसके हिसाब से होली मिलन कुछ लोग कर रहे हैं उसके हिसाब से कहीं और ब हमारे विदायक पूरी तरह ृचिप्लीन है कहीं कुछ पार्टी खेलाप नहीं जाने बाले हैं कुछ हमारे सेas aneur है कुछ साथी हैं कुछ हमारे जूनियर है सब लोग का आपस का बात है और कोई भी डेमांड होगा तो पार्टी ने तरू से लोग डिमांड करेंगे और प सरकार बचाए विधायाक और मंतरी इसा नहीं है सबों का जूरत होता है लेकिन यह करने की भी तरह का बात है मुझे चोदरी जी मुझे लगता है कि उनकी सबसे बात हुई होगी और यह सब कुछ है नहीं सारा सलट जाएगा कोई कोई बात नहीं कहा गया है कि कई लोगों को कमिट्मेंट किया गया पार्टी के तरफ से क्या आप मंत्री बन रहे हैं लेकिन टाइम पर जो है लेस्ट से नाम से कुछ परिसेतियां बनती है कुछ आगे कुछ पीछे होता है और बहुत सारा सीट अभी खा लिए बहुत सारा जगह खा लिए मुझे लगता है का आने वाले लोक्षभा के बाद हो तो फिर एक एक्स्टेंशन होना मांकी है जब एक्स्टेंशन होगा तो उसमें लोगों को बिहार से बाहर भी पूरे देश में राजपूस समाज भारते जनता पाटी के साथ में है और बिहार में भी राजपूस समाज मजबूती से भारते जनता पाटी के साथ में है इसमें कहीं कोई दो रह नहीं है हम कहीं चले जाएं और कोई विधाय कहीं चले जाएं इससे कोई सबाल ही नहीं है और मजबूती से हम लोग साथ में हैं और मजबूती से पुरा समाज साथ में हैं और आने वाले चुनों में लोग सबा में बिहार में 40 का 40 सिर्च हम लोग जीतने वाले हैं दो राजपूतों को मंत्री बनायागा, मगर राज़त के MLC है, लालू प्रशाद यादफ के बहत करीबी माने जाते है सुनिल कुमार सिंग, वो कहा रहा है कि राजपूतों की हालत देख रोना आ रहा है, विरोधियों का काम है, कुछ से कुछ बोलना, उल्टा बोलना, ये व चलते रहता है, एक जो बने मंत्री उनको भी हटा दिया गिया, यही उनका हमको लगता है कि उस पाटी में जगह है, यहाँ भारते जंता पाटी में पूरी तरह सम्मान है, कहीं कोई कमी नहीं है, लेकिन जो आपस का कुछ बात है, वो बैट के तए होगा, उसके लिए बात चलेगे, उसके लिए बात किया जाएगा, बाकिये पार्टी के हमारे नेता, सब कुछ देख रहे हैं कि किस समाज को कहा रखना चाहिए, किस समाज को कितना हिसेतारी देना चाहिए, कितना उनको जगह देना चाहिए, कौन सा मंत्रा देना चाहिए, हर चीजों पर विचार चलना है और आगे मुझे लगता है कि सब चीजों का द्यान रखा जाएगा जो बाद में होना है विस्तार क्या राजपूतों को और जगह मिल सकती है यह करना पार्टी नत्रुद काम है लेकिन मैं सिधे तोर पर यह कह सकता हूं कि राजपूतों को जो उची सम्माल मिनना चा पहले क्या कर रहे थे लालो परसाज जी का अब उम्र नहीं है किसी भी तरह के काम करने का जो उनको करना था नब्बे के दसक में कर लिए जंगल लाज बिहार में लाए पूरा देस में बिहार बदनाम हुआ अब यह दिन मुझे नहीं लगता है कभी आने वाला है यहां NDA क सरकार है double engine की सरकार है यहां मानशनीय प्रधान मंत्री जी का विशेष फोकस है कि हमको बिहार को आगे बढ़ाना है नितिश कुमार जी पूरा लगे हुए कि हमको बिहार को और मजबुत करना है इसलिए यहां किसी का दाल नहीं कलने वाला है चाहे वो कहीं से कुछ करे जि सब कुछ ठीक है लोग भाग भाग करके आते हैं यहां से जाने का कोई सवाली नहीं है आपसी जो बात है उसके लिए पार्टी नितुरी देख रही है पार्टी नितुरी से पताय करेगी कि हमको क्या करना चाहिए कैसे किनका सम्मान होना चाहिए एक घर है बड़ा घर है बबलू हमारे साथ मौजूद थे क्या कुछ इन्यों नहीं कहा है आपने सुना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ हमारे फिस्जिक पेज को फॉलो करना वीडियो को लैक्शिर करना बिलको भी न भूले